हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पढ़ाऊँगी यूज़ ऑफ within, यानी जो प्रीपोजिशन है हमारी within उसका यूज़ बताऊँगी। देखिए कंडीशन नंबर वन, दी हुई अवधि के समाप्त होने से पहले, यानी जो भी समय सेंटेंस में दे रखा है उस अवधि के समाप्त होने से पहले हम प्रीपोजिशन क्या लगाते हैं, within. यानी जब कोई काम समय के भीतर ही समय के भीतर ही हो, यानी जो अवधि दी गई है उसके अंदर अंदर काम हो, तब हम प्रीपोजिशन within का यूज़ करते हैं। Example, I shall return with within an hour, मैं एक घंटे में ही वापस आ जाऊँगा, या, या फिर इस तरीके से भी बोल सकते हैं मैं एक घंटे के अंदर ही आ जाऊँगा। यानी जो अवधि दी गई थी एक घंटे की दी गई थी, तो उस अवधि के अंदर ही काम हो रहा है, यानी उसी अवधि के अंदर ही काम होकर समाप्त हो रहा है, तब आप क्या यूज़ करेंगे, प्रीपोजिशन within का यूज़ करेंगे। दूसरा एग्जाम्पल है I shall return within a month. तो यहाँ पर, यहाँ पर भी क्या बताया गया है कि जो काम है वो एक महीने के अंदर ही अंदर हो जाएगा, यानी मैं एक महीने में ही वापस आ जाऊंगा। यहाँ अवधि दी गई है वन मंथ और वन मंथ के अंदर ही मैं वापस आ जाऊंगा, तो इसलिए प्रीपोजिशन किसका यूज हुआ, within का। नेक्स्ट है आपका use of between and among. Between का यूज़ भी हम बीच में के लिए करते हैं और Among का यूज़ भी हम बीच में के लिए ही करते हैं, मैं के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन कहाँ कहाँ डिफरेंस क्या है दोनों में और कंडीशन क्या है दोनों की, जो between और Among कब अप्लाई होंगे। Condition number A, sorry condition A point है आपका ए, केवल दो व्यक्तियों के लिए, यानी सिर्फ दो व्यक्तियों के बीच की बात हो रही होगी तब क्या यूज़ करेंगे बीच में के लिए हम between. जैसे कि I shall divide my property between Raju and Vivek, मेरी प्रॉपर्टी राजू यानी मेरी संपत्ति राजू और विवेक में बांट दो, या फिर मैं अपनी संपत्ति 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 सॉरी <laughs> मैं अपनी संपत्ति राजू और विवेक में बांट दूंगा, या मैं अपनी संपत्ति राजू और विवेक के बीच में बांट दूंगा। तो यहाँ दो लोगों के बीच की बात हो रही है, राजू के और विवेक की, तो इसलिए इनके बीच के लिए क्या यूज होगा, प्रीपोजिशन between यूज होगा। ठीक है, नेक्स्ट है सेंटेंस Among. Among का भी यूज बीच में के लिए, लेकिन डिफरेंस क्या है between और Among में, दो व्यक्तियों से अधिक के लिए, यानी between का यूज करेंगे हम दो व्यक्तियों के बीच के लिए और Among का यूज करेंगे दो व्यक्तियों से अधिक के लिए। जैसे he divided his property among his four sons, उसने अपनी प्रॉपर्टी या उसने अपनी संपत्ति चारों पुत्रों में बांट दी। तो यहाँ पर किसका यूज हुआ, Among का, क्योंकि यहाँ दो से अधिक लोगों की बात हो रही है, यानी फोर सन्स। कितने पुत्र थे उसके, फोर सन्स, यानी चार बेटे थे। सिंपल है। Between का यूज हम वहाँ करेंगे जहाँ दो लोगों के बीच में बांटने की या दो लोगों के बीच में जो भी डिस्ट्रीब्यूट करने की बात आएगी, और Among का यूज वहाँ करेंगे जहाँ दो से अधिक लोगों की बात आएगी। I hope आपकी समझ में आ गया हो। Thank you, see you tomorrow.